सर्प्राइज देखो दोस्तों हमारे पास है नियो एनिमल सेक्ट और इस पैकेट में हमारे पास बहुत सारे जानवर है चलो इन जानवरों को पैकेट से बाहर निकालते हैं देखो कितने सारे जानवर है चलो इन जानवरों का फार्म बनाते हैं देखो हमारा फार्म बन गया अब हम अपने फार्म में अपने जानवरों को लगाते हैं देखो सबसे पहला जानवर ये है हमारे पस सफेद रंग का गोड़ा ये किस तरह से बोलता है बिल्कुल इस तरह से चलो इस फार्म में इस गोड़े को लगा देए देखो अब ये क्या है हमारे पस ये है जिराफ ये बहुत लंबा है ये पीले रंग का है इसके उपर काले रंग के नशान लगे हुए है ये किस तरह से बोलता है बिल्कुल इस तरह से चलो अपने फार्म में इसको भी खड़ा कर दें हमारे फार्म में अगला जानवर कौन सा आएगा हिपो एक लाल रंग का हिपो ये किस तरह से बोलता है बिल्कुल इस तरह से चलो अब फार्म में इसको भी रख देते हैं हमारे अगले फार्म में कौन सा जानवर आएगा ये वाला ये क्या है ये है गोट यानि लाल रंग की बकरी ये किस तरह से बोलती है बिल्कुल इस तरह से चलो इसको भी फार्म में रख देते हैं हमारे फार्म में अभी और जानवर भी आएगे ये देखो ये है एक रंग बरंगा हिपो यानि एक और इंज कलर का हिपो बिल्कुल ये भी उसी तरह से बोलता है जिस तरह से लाल वाला हिपो बोलता था चलो फार्म में इसको भी रख दें अब हमारे फार्म में अगला जानवर कौन सा आएगा ये वाला ये क्या है ये है शीप यानि सफेद रंग का मेमना ये किस तरह से बोलता है हाँ बिल्कुल इस तरह से चलो फार्म में शीप को भी रखते है अब अगला जानवर कौन सा आएगा हमारे फार्म में ये वाला अरे देखो तो ये है येलो रंगी गोट यानी पीली बकरी ये किस तरह से बोलती है बिलकुल इस तरह से चलो इसको भी यहां रख दे देखो हमारा फार्म कितना ही ज्यादा प्यारा लग रहा है इन जानवरों के साथ मुझे ये बहुत अच्छा लग रहा है और अपने जानवर भी बहूत अच्छे लग रहे हैं अभी इस फार्म में और जानवर रखेंगे हम ये देखो ये आया शियर यानी जुंगल कर रोज़ा ये किस तरह से दाड़ता है बिल्कुल इस तरह से चलो इसको भी फार्म में रख दें देखो अगला जानवर हमारे पास कौन सा है अरे देखो ये आयलाल रंग का गोड़ा ये भी हमारे फार्म में जाएगा चलो अपने फार्म में इसको भी रख दें हमारे फार्म पूरा हो चुका है और हमारे जानवर भी हमारे फार्म में आ चुके हैं तो दोस्तो हमारे पास कुछ और भी जानवर है लेकिन वो farm house के लिए बिल्कुल भी नहीं है देखो ये है हमारे पास scorpion यानि बिच्छू इसको हम farm से बाहिर यहाँ पर रखेंगे ये काले रंग का बिच्छू है देखो ये हमारे पास lizard यानि ये चिपकली बीले रंग की ये कहां पर होगी ये बिलकुल इस दरख्ट पर होगी ये बिलकुल इस दरख्ट पर होगी देखो ये दरख्ट पर चड़ रही है हमारे पास है आखर में ये सांप यानी काले रंग का सने इसको कहा होना चाहिए दोस्तों हाँ बिल्कुल ये भी हमारे फार्म से बाहिए यहाँ पर होगा देखो हमारे नए अनिमल सेट से कितना प्यारा जानवरों का एक फार्म बन गया है चोलो दोस्तों अपने जानवर को कुछ खिलाते हैं यानि गास वगएरा चलो आओ मेरे साथ चलते हैं दोस्तों यहां से खिलाएंगे हम अपने गोडों को गास ये रेखो सफेद रांका गोडा और ये आया लाल रनका गोडा चलो चलो मेरे पयारे गोडो गास खाना शुरू करो गोड़े कह रहे हैं कि उन्हें गास खाकर बहुत मज़ा आया चलो अब दूसरे जानुरों को खाना खिलाने लेकर जाते हैं दोस्तों हमारे पास है हिपो यानि हिपो एक दर्याई गोड़ा है इसलिए इसे हम दर्याई में छोड़ेंगे पानी में ये औरिंज वाला इसको भी हम पानी में छोड़ेंगे ये दर्याई गोड़े पानी पीते हैं देखो हमारे हिपो पानी पी रहे हैं चलो अपने अगले जानुरों को खाना खिलाते हैं दोस्तों हमारे पास है दो बक्रिया यानि एक लाल रंकी और पीले रंकी इन्हें हम ये पत्ते खिलाएंगे चलो मेरी बक्रियों पत्ते खाना शुरू करो हमारी बक्रियों ने भी पत्ते खा लिये हैं चलो अपने अगले जानुरों को खाना खिलाएं दोस्तों ये रहा हमारे पास साम साम खाना बिलकुल नहीं खाएगा बस ये दरख पर चड़ जाएगा इस तरह से देखो हमारा साम दरख पर चड़ गया है ये नहीं खाएगा खाना चलो अगले जानुरों की तरफ बढ़ते हैं दोस्तो यह है छीप के लिए ये सिर्फ दिवार पर चड़ेगी और ये बी खाना नहीं खाएगी देखो ये दिवार पर चड़ चुकी है, चलो अपने अगले जानवरों की तरफ बढ़ते हैं दोस्तो ये है बिच्चू, बिच्चू खाना नहीं खाएगा, बलके इन वटी के नीचे छुप जाएगा, इस तरह से, देखो, हमारा बिच्चू छुप रहा है, चलो ये छुप क्या, चलो हम अपने अगले जानवर की तरफ चलते हैं, ये है हमारा जराफा, ओ जराफा इनक चलो इसको खाना खाने दो, हम अपने अगले जानवर को देखते हैं, ये है शीप, यानी मेमना, और मेमना इन फूलों को खाएगा, चलो इसको भी खाने दो, हम अपने अगले जानवर को देखते हैं, दोस्तो ये है हमारा शेर, यानी जंगल का बादशा, दोस्तो शेर क्य और फिए ép leisten ongилra के अरे अरे देखे वूह हमारे गोड़न को खा रहा है उसे हमारे गोड़न कार लिया है वो हमारे गोड़न को को खाँ वी bulb और नहीं वह हमारी चिपली को भी मईगा रहा है अरे उसने हमारी चिकली को भी खा लिया देखो दोस्तों वो जा रहा है अब हमारे साम का शिकार करने हो अरे देखो उसने हमारे साम को भी खा लिया उसने हमारे साम का शिकार कर लिया ये कहां जा रहा है दोस्तो अरे नहीं उसने हमारे बिच्चु को भी बाहिर निकाल लिया उसको भी डूंड निकाला अरे उसने पकड़ लिया है हमारे बिच्चु को अरे वो तो बिच्चु को भी खा रहा है देखो वो हमारे जराफे की तरफ बढ़ रहा है अरे नहीं वो जराफे को भी खा रहा है उसने दोच लिया है जराफे को देखो देखो हमारा जराफा भी खा रहा है वो अरे वो जराफा भी खा चुका है देखो दोस्तों वो जा रहा है हमारी बक्रियों को दोच ने अरे वो हमारी बक्रियों को भी खा रहा है नहीं उसने हमारे लाल बक्री को भी पकड़ लिया है और साथ में वो पीली भी खा रहा है उसमें दोनों बक्रियों को एक साथ दुबोचा हुआ है और दोनों बक्रियों को एक साथ शिकार कर रहा है वो दोनों बक्रियों को खा रहा है अरे नहीं देखो दोस्तों वह आ रहा है हमारे शीप की तरफ बढ़ रहा है अरे देखो उसने जंप कर उसको पकड़ लिया देखो उसने जंप करके उसको पकड़ लिया दो बोच लिया नहीं हमारा विचारा शीप पारे नहीं, वो भी इसके हाथों शिकार बन गया, अरे हमारा शीप भी मर गया अब बहुँआ, क्या कर रहा है ये शेर, देखो, कहां जा रहा है ये आखिद, कहां बाग रहे हो, अरे बताओ तो, देखो, ये कहां जा रहा है, देखो, उसने पानी में चलांग लगा दी, मुझे लगता है, वो हमारी हिपोस को खाने आया है, अरे हाँ, मैं बिलकुल ठीक थी, बागो हिपोस, बागो, हिपोस जल्दी बागो, शेर तुमारे पीछे है, तुम्हें खाने आया है, देखो इनकी आपस में लडाई हो रही है हमारे इपोज शेर के साथ लडाई कर रहे हैं और मुकाबला कर रहे हैं और शेर भी उनके साथ पूरा मुकाबला कर रहा है देखो हमारे ही पोज ने शेर को पकड़ लिया और खा लिया देखो वाओ शाबाश मेरे ही पोज इसने हमारे सारे जानूरों को खाया था तुमनोंने कमाल कर दिया शेर को हरा दिया ओ, शेर को तुम दोनों ने शिकार कर लिया, शाबाश बहुत अच्छे ही पोज तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो, हमारी अगली वीडियो को देखना मत बूलना क्योंके अगली वीडियो में बड़ा सर्प्राइज आने वाला है तो उस बड़े सर्प्राइज को देखना है, तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करना होगा सब्सक्राइब करना नहीं आता, तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर लाल बटन दिया होगा बस उस लाल बटन पर क्लिक कर दो, तो सब्सक्राइब हो जाएगा इस तरह से आप हमारी हर नई वीडियो देख सकते हो तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले सर्प्राइज के साथ बाबाई